हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। तो कल आपने देखा होगा कुछ Candidates की लिस्ट आई है, कुछ क्या काफ़ी Candidates की लिस्ट आई है जो रिजेक्ट कर दिए गए हैं। रिजेक्ट करने का जो कारण है वो मैं आपको बता देता हूं। जब एग्जाम होता है, ओएमआर सीट होती है, तो उसमें जो डिटेल भरी जाती है तो उसमें रोल नंबर होता है। रोल नंबर के ऊपर आपको गोले भी भरने होते हैं और लिखना भी पड़ता है। तो इस तरह की कुछ मिस्टेक रही होंगी, या तो गोले उन्होंने प्रॉपर नहीं भरे या गोले जो थे वो उल्टे सीधे भर दिए होंगे। तो सबसे पहले तो ये मिस्टेक Candidates की है, मैं बिल्कुल मानता हूं, मैं किसी का सपोर्ट नहीं कर रहा। तो सबसे पहले तो ये Candidates की मिस्टेक है, क्योंकि आप लोग टीचर बनने जा रहे हैं और सबसे पहले आप लोगों को ये नोटिस करना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं। अगर आपसे गलती हुई तो आपको जो एग्जाम सेंटर के अंदर जो रूम में जो एग्जाम ले रहे हैं आपका, उनसे कांटेक्ट करना चाहिए कि सर हमारे साथ, मैम हमारे साथ ये दिक्कत हो गई है, तो इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है। इसके बाद चलो ये तो बात हुई Candidates की, और मैं इनको बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहा, ये उनकी गलती थी। लेकिन इसके बाद बात आती है कि क्या ये जो वहां पे एग्जाम में थे, जिनको पैसे दिए जाते हैं, जो टीचर थे वहां पे जो एग्जाम ले रहे थे, क्या ये उनकी गलती नहीं है? क्या ये उनकी गलती है या नहीं है? Candidates फॉर्म भरते हैं, पैसे देते हैं, फीस कटाते हैं और गवर्नमेंट उनको पैसे देती है, तो क्या ये उनकी गलती है या नहीं है? मतलब दो घंटे के एग्जाम में कितने Candidates होते हैं? 25 अराउंड एक रूम में होते हैं, लेकिन प्रेजेंट उसमें से 15, 16, 17, 18 Candidates होते हैं। तो क्या वो दो घंटे के अंदर 15 बच्चों की वो चेक नहीं कर सकते? चलो उनसे गलती हुई होगी, तो क्या ये उनकी गलती नहीं है? तो एक सोचने वाली बात है कि गवर्नमेंट बहुत गलत हो रहा है बच्चों के साथ भी, बच्चों ने भी गलत किया है और गवर्नमेंट भी गलत कर रही है कि क्या हम रोल नंबर एक तरीके से ही चेक कर सकते हैं? हिंदी में लिखवाया जाता है, अगर आपको उसी तरह से चेक करना है तो आप हिंदी में इंग्लिश में क्यों टाइम वेस्ट कराते हैं?
तो ये चीज़ें बहुत गलत हैं और ये Dsssb की जो चीज़ें हैं हमें बिल्कुल समझ नहीं आ रही हैं, Candidates को बिल्कुल समझ नहीं आ रही हैं। तो सबसे पहले तो Candidates को भी सोचना चाहिए था कि क्या करना है, आप लोग टीचर बनने जा रहे हैं, लेकिन इसके बाद जो वहां पे रूम में था टीचर उसको पैसे दिए जा रहे हैं, आप लोगों के पैसे दिए जा रहे हैं, आप जो एक फॉर्म फिल करते हैं वो पैसे दिए जाते हैं, तो इसके बाद भी कोई सॉल्यूशन नहीं होता है। तो आप लोग ऐसे लोगों की ड्यूटी क्यों लगाते हैं जो चेक ही नहीं कर पा रहा है, अगर कोई मिस्टेक हो रही है वो देख नहीं पा रहा। इससे हो सकता है कि उन 800 हज़ार Candidates में से हो सकता है कि 10-15 का सिलेक्शन होने वाला था, 10, 15, 20 का सिलेक्शन होने वाला था, तो उनके साथ तो बहुत गलत हुआ है। तो ये बहुत गलत चीजें हैं। अब इसका जिम्मेदार कौन है ये सोचने वाली बात है। और रोल नंबर अगर एक ही तरह से चेक कर सकते हैं तो और जगह क्यों लिखवाया जाता है? और जगह इसलिए लिखवाया जाता है कि अगर आपकी मिस्टेक हो गई ऊपर तो नीचे आप चेक कर सकें, मतलब ऊपर अगर मिस्टेक हो गई तो नीचे से चेक हो सकता है रोल नंबर कि ये रोल नंबर है। हम मान रहे हैं कि मशीन में ओएमआर सीट हो, सीट जो चेक होती है, लेकिन उस नीचे जो लिखा हुआ है उससे भी चेक हो सकती है। तो साथियों, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।